Hi guys, my name is Chandra Shekhar Barola और uh, मेरे नंबर है nine eight double nine one two three double zero eight और हम पढ़ रहे हैं I S audit process. अब हमने पिछले सेशंस में ये काफ़ी हद तक क्लियर कर लिया था कि हर कई तरह के ऑडिट होते हैं और हर एक के प्राइमरी पर्पसेज होते हैं। सेकेंडरी पर्पसेज तो पूरा ऑडिट करना है, रीजनेबल एश्योरेंस देना है पूरे ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, लेकिन कुछ प्राइमरी पर्पसेज होते हैं। हर ऑडिट के अलग अलग प्राइमरी पर्पसेज होते हैं। जैसे I T audit के लिए अपने अलग प्राइमरी पर्पसेज हैं, फाइनेंशियल ऑडिट के अलग प्राइमरी पर्पसेज हैं और उनके बारे में हमने काफ़ी डिस्कशन किया। और हमने ये जाना कि जो प्राइमरी पर्पज़ है किसी भी I T audit का वो सी आई ए है, कॉन्फिडेंशियलिटी, इंटेग्रिटी, अवेलेबिलिटी। वो ये है कि जो वो सिस्टम है, जो डेटा को रखे हुए जो पूरा का पूरा इंफॉर्मेशन सिस्टम है, उसका ऑडिट करना, रीजनेबल एश्योरेंस देना कि वो सही तरीके से काम कर रहा है। और बेसिकली I S audit एक कंट्रोल ऑडिट है, उसमें कंट्रोल में ज़्यादा एम्फेसिस है। ये चीज़ हमने पिछले सेशंस में जान ली थी और हमने ये जाना था कि अलग अलग ए कहाँ पर ये ऑडिट स्प्लिट आउट होते हैं। अब हम पढ़ेंगे Information System Audit Strategy. लेकिन यहाँ जब हम Information System Audit Strategy पढ़ते हैं तो कन्फ्यूजन हो जाता है, क्योंकि फिर वहाँ पर क्या है कि सारी चीज़ें फिर से मिक्स होने लगती है। असल में जब हम कॉन्सेप्चुअली किसी ऑडिट को समझने समझते हैं तो वो सिचुएशन अलग होती है, लेकिन जब स्ट्रेटेजी बनाते हैं, ऑडिट स्ट्रेटेजी प्लान बनाते हैं, वो सिचुएशन अलग हो जाती है, वो प्रैक्टिकल सिचुएशन हो जाती है। I T audit जब हम जाएंगे तो I T audit के पर्सपेक्टिव से काम करेंगे। हमें I T systems को देखना है, उसकी सिक्योरिटी देखनी है, उसके सिक्योरिटी प्रोटोकॉल्स देखना है, वहाँ सिस्टम एफिशिएंसी देखनी है, वहाँ कॉन्फिडेंशियलिटी, इंटेग्रिटी, अवेलेबिलिटी देखनी है, हमें डेटा के बारे में देखना है। और बेसिकली इस डेटा is a king, उसी की वजह से I T audit आया है। और डेटा जहाँ जिस जो चीज़ मैनेज कर रही है वो सॉफ्टवेयर है, उसे देखना है, उसके बाद हार्डवेयर को देखना है और उसके बाद पूरे कंप्यूटिंग फैसिलिटी को देखना है, वो इन्वायरमेंट को देखना है। तो लेकिन जब हम ऑडिट स्ट्रेटेजी बनाते हैं तो एक वहाँ सिचुएशन फिर चेंज हो जाती है। वहाँ पर क्या है, जब हम I T environment में जाते हैं, क्योंकि हंड्रेड परसेंट I T environment आज की डेट में नहीं है, हंड्रेड परसेंट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस नहीं आई, इसलिए हंड्रेड परसेंट I T environment नहीं है, और इसलिए नहीं इस वहाँ नहीं है तो वहाँ पर मैनुअल ऑडिट भी हो जाता है। उसके अलावा जब आप I T audit कर रहे होते हैं, आपका जो प्राइमरी पर्पस तो I T audit करना होता है, लेकिन बहुत सारी और चीज़ें भी हो जाती है। आप इंटरनल कंट्रोल को चेक कर रहे होते हैं, I T audit में आपको लॉजिकल इंटरनल कंट्रोल्स चेक करने हैं। बेसिकली प्रिडोमिनेंटली आपको लॉजिकल इंटरनल कंट्रोल्स चेक करने हैं, प्राइमरी पर्पस। सेकेंडरी पर्पस ये है कि क्योंकि वो पूरा इकोसिस्टम आपको चेक करना है, तो उस I T का इकोसिस्टम चेक करना है, तो फिजिकल कंट्रोल्स भी फिर आप चेक करते हो। लेकिन बेसिकली आपको logical physical control, logical internal control check करने हैं, तो आप इंटरनल कंट्रोल्स को चेक करने लगते हो, कंट्रोल्स को चेक करने लगते हो, तो आप अपना एरिया स्वतः ही ब्रॉड हो जाता है। फिर आप जब इंटरनल कंट्रोल्स को चेक कर रहे होते हो तो मैनुअल को भी चेक करना स्टार्ट कर देते हो एक रीजनेबल लेवल तक।
क्योंकि फिर उसी से आप डिराइव कर रहे होते हैं कि ये लॉजिकल इंटरनल कंट्रोल्स हैं, ये फिजिकल इंटरनल कंट्रोल्स हैं। तो जब आप ऑडिट Strategy बनाते हो तो मिक्स हो जाता है, सब चीज़ें मिक्स हो जाती हैं, आप उसमें अलग करके नहीं रख सकते हो, क्योंकि जब एक ऑर्गेनाइजेशन में जाओगे तो चीज़ें सामने आएंगी, तो वो हर तरह की चीज़ें सामने आएंगी, इन्वायरमेंट से रिलेटेड चीज़ें भी आएंगी, फाइनेंशियल स्टेटमेंट से रिलेटेड चीज़ें भी आएंगी, इंटरनल कंट्रोल्स भी आएगा, I T controls भी आ जाएगा, ऑपरेशनल ऑडिट हुआ है तो वो भी आ जाएगा, सर्टिफिकेशन भी आप मंगाओगे, सारी चीज़ों को आप देखोगे। लेकिन आप प्राइमरी पर्पज़ आप ये देखोगे कि ऑडिट वहाँ पर तक वहाँ तक कम से कम आपको कंप्लीट करना है जहाँ तक I T audit की डेफिनेशन सेटिस्फाई होती है। लेकिन जब आप ऑडिट Strategy बनाओगे तो वो ब्रॉडर होगी। तो अब आप ऑडिट Strategy बना रहे हो और आप कह रहे हो यार ये ये ऑडिट Strategy में कुछ कंफ्यूजन हो गया, आप पढ़ाई कर रहे हो, आप कर रहे हो ये ये पहले पहले जगह तो कुछ और कह रहे हैं, यहाँ कुछ और कह रहे हैं। प्रैक्टिकल सिचुएशन, जब आप ऑडिट Strategy बनाओगे उस पर्टिकुलर टाइम पर आप इंटरनल बिजनेस प्रोसेस को जब देख रहे होगे तो आप ये जानोगे कि पार्टली कंप्यूटराइज हो सकता है, फुल्ली कंप्यूटराइज हो सकता है। क्यों हो सकता है? क्योंकि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस नहीं आई है। और इसलिए आप जब Strategy बनाओगे तो आपका इंटर पूरे इंटरनल कंट्रोल्स को आप ऑडिट करोगे, मतलब पूरी तरीके से नहीं करोगे, एम्फेसिस आपका इधर रहेगा, प्राइमरी एम्फेसिस, प्राइमरी पर्पस यहाँ रहेगा, लेकिन फिर भी पूरा का पूरा एक reasonable level of internal control आप ऑडिट कर दोगे। तो बेसिकली आप क्या करोगे कि प्रोसेसेस उठाओगे, आप कहोगे जी I T से रिलेटेड प्रोसेसेस कौन सी हैं, और जब वो उस प्रोसेस को आप I T से रिलेटेड प्रोसेसेस जो है उसको ऑडिट करने जाओगे तो वहाँ मैनुअल भी ऑडिट करोगे, मतलब पूरी प्रोसेस को ऑडिट करोगे। प्री आप वो चीज़ें देखोगे, आप I T audit करने जा रहे हो तो देखोगे कौन सी चीज़ें I T से ज़्यादा हो रही हैं, जो I T से ज़्यादा हो रही है उसको ऑडिट करना चालू करोगे। अब उसमें I T में गया मैनुअल कंपोनेंट भी होगा, आप उस मैनुअल कंपोनेंट को भी ऑडिट करना स्टार्ट करोगे। अब आप क्वेश्चन करोगे जब I T audit बोला तो प्राइमरी कंसर्न तो हमारा ये था कि हम सिस्टम को चेक करेंगे, हम डेटा को चेक करेंगे, डेटा और उसके इकोसिस्टम को चेक करेंगे, data, software, hardware, computing facility को चेक करेंगे। लेकिन आप तो मैनुअल की बात कर रहे हो। ऑडिट Strategy जब हम प्लान करेंगे तब चीज़ें डिफरेंट हो जाएंगी, क्योंकि ये चीज़ें अलग नहीं है, ये चीज़ें एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। और चूंकि ये चीज़ें एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं तो कई जगह पर ओवरलैपिंग होगी और ये कन्फ्यूजन होता रहेगा, और ये कन्फ्यूजन तब तक होता रहेगा कि जब तक आप आ, आ, इन आ, जब तक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तक हम नहीं पहुंच पाएंगे। तो यानी कि Information System Audit को अगर Strategy उसको बना रहे हैं, ऑडिट Strategy बना रहे हैं, तो नैरो पर्सपेक्टिव से हम नहीं देख सकते। हम ये नहीं कहेंगे केवल ऑटोमेटेड इंफॉर्मेशन सिस्टम की प्रोसेसिंग देख रहे हैं, हम नॉन ऑटोमेटेड प्रोसेसिंग और सिस्टम्स, प्रोसेसेस और इंटरफेसेस भी देखना चालू करेंगे। अगर हम एक सपोज एक आपका सर्वर है, डेटाबेस सर्वर है, अगर उसका ऑडिट कर रहे हैं तो हम देखेंगे वहाँ पर लॉजिकल कंट्रोल्स लगे हैं कि नहीं लगे हैं। अगर कोई जाता है एक्सेस कार्ड है कि नहीं है, बायोमेट्रिक डिवाइसेज है कि नहीं है, लेकिन बाहर देखेंगे गार्ड लग गार्ड भी बैठा है कि नहीं है, अगर कंपनी के बाहर गार्ड बैठा है कि नहीं बैठा है। अगर ये कंट्रोल्स फेल हो गए हैं तो क्या एक्स्ट्रा कंट्रोल्स हैं। तो यानी मैनुअल कंट्रोल्स का मिक्स देखेंगे, मतलब मिक्स होगा। Strategy जब बनाएंगे मैनुअल और I T का मिक्स होगा। और बेसिकली यहाँ पर एम्फेसिस क्या होगा, Audit Strategy बनाने में पूरी प्रोसेस, I T को हमें ऑडिट करना है, प्रोसेस फाइंड आउट कर लो I T की कौन कौन सी प्रोसेसेस हैं। I T की प्रोसेस को एग्जॉस्टिवली देखो, मैनुअल प्रोसेस भी देखो उसमें, नॉन मैनुअल भी देखो, I T नहीं मैनुअल कंपोनेंट भी देखो, नॉन मैनुअल कंपोनेंट भी देखें। तो एक बार इसे समराइज़ कर लेते हैं। हमने बहुत सारे टाइप के ऑडिट्स पढ़े, internal audit, statutory audit, financial audit, statutory या फाइनेंशियल ऑडिट, और uh, उसके बाद I T audit, उसके बाद in operational audit, environment audit, quality audit, इस तरीके से कई बहुत सारे, हर हर एक के अपने अपने एरिया है। जब आप उसकी डेफिनेशन पढ़ोगे तो एक particular primary area of concern पढ़ोगे, उसका जो प्राइमरी एरिया कौन सा है, प्राइमरी एरिया के अनुसार जब ऑडिट करने जाओगे तो उसी के अनुसार उन प्रोसेसेस को आप उठा लोगे। ऑपरेशनल ऑडिट पढ़ोगे तो ऑपरेशनल प्रोसेस उठाओगे, एनवायरनमेंट ऑडिट पढ़ोगे तो एनवायरनमेंट देखना चालू कर दोगे, उस पर्सपेक्टिव से देखना चालू करोगे। लेकिन जैसे I T audit करोगे तो उस पर्सपेक्टिव से देखना चालू करोगे। लेकिन जब आप देखना चालू करोगे तो Audit Strategy बनाओगे उससे पहले, और स्ट्रेटेजी में मिक्सचर आ जाएगा। ऑब्वियसली किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में कोई चीज़ सेग्रीगेट करके हम नहीं रख सकते हैं आज की डेट में। तो क्या होगा, जब I T की एक प्रोसेस उठाओगे, बहुत सारी मैनुअल प्रोसेसेस आएंगी, वो प्रिडोमिनेंटली I T drive कर रही होगी उसको, उस प्रोसेस को। इवन I T department के अंदर कुछ मैनुअल प्रोसेसेस हो सकती हैं। अगर आप I T audit कर रहे हो और I T department में जा रहे हो तो बहुत सारी मैनुअल प्रोसेसेस होंगी। कई बार वो मैनुअल प्रोसेसेस, मैनुअल इंटरवेंशन वो भी आपको देखने पड़ेंगे। तो यानी कि मिक्स होगा। तो हम ये कह सकते हैं कि जो कोई भी ऑडिट है, पर्टिकुलरली I T audit है, उसका ऑब्जेक्टिव और स्कोप जो है वो डिपेंड करता है कि ऑर्गेनाइजेशन पार्शियली ऑटोमेटेड है, फुल्ली ऑटोमेटेड है। फिर हम देखेंगे बिजनेस प्रोसेसेस कौन सी हैं, आई ऑटोमेटेड बिजनेस प्रोसेसेस कौन सी हैं, ऐसी प्रोसेसेस जो I T से रिलेटेड बिजनेस प्रोसेसेस कौन सी हैं, उसी के बाद Audit Strategy बनाएंगे। तो हमें दो चीज़ समझ में आ गई होंगी अब तक कि जब डेफिनेशन बोलेंगे तो वहाँ आइडियल कंडीशंस लेंगे, प्रीडोमिनेंटली प्राइमरी कंसर्न्स के बारे में बात करेंगे। जब स्ट्रेटेजी बनाएंगे तो वो वहाँ पर सिचुएशन कुछ मिक्स हो जाएगी, और चूंकि सिचुएशन मिक्स हो जाएगी वहाँ मैनुअल भी होगा, I T भी होगा, क्योंकि आइडियल कंडीशंस में हम पहुँचे नहीं हैं आज तक। हाँ, हंड्रेड परसेंट ऑटोमेशन नहीं आया, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस नहीं आई है। जब हम उस उस तरफ बढ़ेंगे तब हम आइडियल की बात करेंगे। आज की डेट में हम आइडियल की बात नहीं कर सकते।
अब हमारी स्टडी में थोड़ा ऑडिट ऑब्जेक्टिव्स के बारे में बताया हुआ है। हमारी स्टडी ये कहती है कि भाई ये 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 तो I T, ये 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 तो टाइप्स ऑफ ऑडिट है। फिर वो कहती है, हमारी स्टडी कहती है ये ये आ, हम स्ट्रेटजी बनाएंगे, और स्ट्रेटजी में उसने एक चीज़ क्लियर की है कि मैनुअल हम प्रोसेसेस बेस लेंगे, जो हमारा बेस होगा प्रोसेस होगा, I T process होगा, और वहाँ पर हम देखेंगे मैनुअल मिक्स है तो वो भी ऑडिट करेंगे। अब स्ट्रेटजी जो है कई फैक्टर्स हैं जिससे इन्फ्लुएंस होगी, जिसमें पहला है ऑडिट ऑब्जेक्टिव। अब अलग अलग ऑडिट का अलग अलग ऑडिट ऑब्जेक्टिव होगा। I T या I S का ऑडिट ऑब्जेक्टिव क्या होगा? I S का ऑडिट ऑब्जेक्टिव के बारे में हम काफ़ी पढ़ चुके हैं, पचासों बार पढ़ चुके हैं, उसको फिर ब्रीफली समराइज़ कर देते हैं। कंप्यूटराइज्ड इंफॉर्मेशन सिस्टम एनवायरनमेंट क्या इंफॉर्मेशन को सही तरीके से प्रोसेस कर रहा है कि नहीं कर रहा है, इनपुट आउटपुट कर रहा है कि नहीं कर रहा है। मतलब इंफॉर्मेशन क्या होगी, इनपुट होगी, प्रोसेस होगी, आउटपुट होगी। तो ये सारे काम सही तरीके से कर रहा है कि नहीं कर रहा है, और इंफॉर्मेशन अवेलेबल हो रही है कि नहीं हो रही, time timely accurate reliable information produce हो रही है कि नहीं हो रही है, और इंफॉर्मेशन की कॉन्फिडेंशियलिटी, इंटेग्रिटी, अवेलेबिलिटी मेंटेन हो पा रही कि नहीं हो पा रही, और जो डेटा है वो रिलायबल है कि नहीं है। बस ये ऑब्जेक्टिव होगा I S audit का। Information System Audit स्ट्रिक्टली अगर बोलोगे तो उसका यही ऑब्जेक्टिव हो, ऑब्जेक्टिव और स्कोप होगा। बात इधर से उधर से घुमाई जाएगी लेकिन यही होगा। लेकिन अगर आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में जाओगे प्रैक्टिकली तो आप वो स्कोप बढ़ाने की कोशिश करेंगे, वो कोशिश करेंगे कम से कम पैसे में ज़्यादा से ज़्यादा काम लिया जाए आपसे। तो अगर आप स्पेशलिस्ट के रूप में जाओगे तो आप कह सकते हो जी मैं तो इंफॉर्मेशन सिस्टम का ही ऑडिट कर रहा हूँ, तो इंफॉर्मेशन के पर्सपेक्टिव पर ही देखूंगा, I S audit करूंगा तो इसी के पर्सपेक्टिव पर देखूंगा। मैं ये देखूंगा कि timely, accurate, complete, reliable information output हो रही है कि नहीं हो रही है, और जो इन्फॉर्मेशन है वो भले इनपुट हो, प्रोसेस हो रही हो, आउटपुट हो रही है, उसकी कॉन्फिडेंशियलिटी, इंटेग्रिटी और अवेलेबिलिटी मेंटेन की जा रही कि नहीं जा रही है, जो भी प्रोसेसिंग हो रही है वो रिलायबल प्रोसेसिंग हो रही है कि नहीं हो रही है। और डेटा के साथ तीन चीज़ होती है, इनपुट, आउटपुट, प्रोसेसिंग। इनपुट होता है, फिर प्रोसेसिंग होती है, फिर आउटपुट हो जाती है ये। और डेटा कैसा होना चाहिए? कंप्लीट, एक्यूरेट, वैलिड डेटा होना चाहिए। उसकी प्रोसेसिंग कैसी होनी चाहिए? रिलायबल प्रोसेसिंग होनी चाहिए। और हमें क्या मेंटेन करना है सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव से? कॉन्फिडेंशियलिटी, इंटेग्रिटी और अवेलेबिलिटी मेंटेन करना है। तो हम देखेंगे timely, accurate, complete, reliable information आती है कि नहीं आती है। अब टाइमली इन्फॉर्मेशन का मतलब क्या है? टाइमली इन्फॉर्मेशन का मतलब यह है कि हम पहले पढ़ चुके हैं। टाइमली इन्फॉर्मेशन का मतलब ये है अगर पेरोल है, पेरोल कोई काम कर रहा है और वो एक पर्टिकुलर रिपोर्ट मैनेजमेंट को, टॉप मैनेजमेंट को भेजता है तो ऑटोमेटिकली भेजना चाहिए। बिजनेस इंटेलिजेंस टूल्स हैं आज की डेट में, B I tools. Business intelligence tools E R P से बेटर टूल्स होते हैं। बिजनेस इंटेलिजेंस ई आर पी में डाली जा रही है और ई आर पी को बिजनेस इंटेलिजेंस में कन्वर्ट कर दिया जाएगा। कल की डेट में आप ई आर पी नहीं करेंगे, बी आई करेंगे। बिजनेस इंटेलिजेंस क्या करेगी? डायरेक्टली रिपोर्ट देती है सीनियर मैनेजमेंट को। तो आप ये देखोगे कि ऑब्जेक्ट क्या होगा, I S audit का ऑब्जेक्टिव क्या हो सकता है। तो सबसे पहले आप कहोगे ये हो सकता है अगर आप ऑर्गेनाइजेशन में जाओगे, आप कहोगे I S auditor हूँ, तो वो ऑब्जेक्टिव क्या हो सकते हैं? वो कहेंगे, वो आपका स्कोप बढ़ाने की कोशिश करोगे, आप कहोगे कि इससे ज़्यादा मेरे को नहीं करना, या उसके पैसे ले लोगे आप। अगर ज़्यादा करना है तो आप कहोगे जी इससे ज़्यादा करना है तो इसके पैसे देंगे आप। तो कॉस्ट इफेक्टिवनेस होनी चाहिए हर जगह। तो आप, आप क्या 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 चीज़ें देखोगे? आपको कॉन्फिडेंस, इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी इंश्योर करनी है। इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी का मतलब क्या है? सबसे पहली चीज़ ऑडिट ऑब्जेक्टिव में मेन ऑब्जेक्टिव क्या होंगे I S audit के? इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी इंश्योर करना, कॉन्फिडेंशियलिटी, इंटेग्रिटी, अवेलेबिलिटी। दूसरा कंप्लायंस। कंप्लायंस लॉ से, रेगुलेशन से, स्टैंडर्ड से। लॉ से तो बहुत इंपॉर्टेंट है, जिस कंट्री में रह रहे हो उसके लॉज कंप्लाई कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो देखना बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद स्टैंडर्ड्स हैं, स्टैंडर्ड्स इशू होते हैं, हमने स्टैंडर्ड्स पढ़े, I S O के स्टैंडर्ड्स हैं आपके, सैस सेवेंटी है सिक्योरिटी के स्टैंडर्ड्स हैं, या कोबिट है, या कोसो है, ये सारे स्टैंडर्ड्स हैं। ये स्टैंडर्ड्स, पर्टिकुलर स्टैंडर्ड्स कंप्लाई कर रहे हो कि नहीं कर, कर रहे हो, बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं कि नहीं है। इसके बाद रेगुलेशंस दे, देख लोगे। अगर पर्टिकुलरली बैंकिंग इंडस्ट्री है तो आर बी आई की रेगुलेशन होगी, अगर यू एस बेस्ड कोई एम एन सी है और उसकी यहाँ ब्रांच है तो सॉक्स कंप्लायंस होना चाहिए, बैंक है तो बेसल टू कंप्लायंस नॉर्म्स होनी चाहिए। इस तरह से गाइडलाइंस वगैरह हो रही है कि नहीं हो रही है, ये तो आपको देखना ही पड़ेगा। लॉ, गाइडलाइंस और स्टैंडर्ड्स ये तो आपको देखने ही पड़ेंगे। कॉन्फिडेंशियलिटी, इंटेग्रिटी, अवेलेबिलिटी आपकी ऑब्जेक्टिव का पार्ट होगा। इसके बाद आप ये देख सकते हो कि इंफॉर्मेशन सिस्टम एफिशिएंटली काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। परफॉर्मेंस ऑडिट कर सकते हो, स्ट्रेस और वॉल्यूम टेस्टिंग कर सकते हो कि सही रिसोर्स एडिक्वेटली काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। कई बार क्या होता है कि आपका आर्किटेक्चर, आपने पीयर टू पीयर आर्किटेक्चर चाहिए, आपने क्लाइंट सर्वर बना रखा है, कई जगह पर क्लाइंट सर्वर चाहिए, आपने पीयर टू पीयर बना रखा है, तो वो आर्किटेक्चर है कि नहीं है, मैक्सिमम बेनिफिट के लिए वो आर्किटेक्चर है कि नहीं है, हाँ, ये आप देखोगे। तो एफिशिएंसी देख देखोगे इंफॉर्मेशन सिस्टम की एफिशिएंसी, हर ऑडिट में एफिशिएंसी देखी जाती है, कंट्रोल्स देखे जाते हैं लेकिन एफिशिएंसी भी देखी जाती है। इसके बाद कई केसेस में आपको रिग्रेशन ऑडिट करना पड़ेगा। रिग्रेशन ऑडिट का मतलब क्या होता है? रिग्रेशन ऑडिट का मतलब यह है कि अगर इंफॉर्मेशन सिस्टम में कोई चेंज आ रहा है या आप मैनुअल से इंफॉर्मेशन सिस्टम में चेंज कर रहे हो, तो आप ये देखोगे कि सिस्टम फ्लॉलेसली फंक्शन कर रहा है कि नहीं कर रहा है। पहले जो सिस्टम काम कर रहा था उसे बेकार सिस्टम काम करने लगा तो गड़बड़ है, वहाँ पर आप रिग्रेशन ऑडिट अपनाओगे। उसके बाद सर्टिफिकेशंस देखोगे, मतलब स्टैंडर्ड्स, पहले हमने बोला था स्टैंडर्ड्स, लॉ और रेगुलेशन देखना हुआ है, फिर उसके बाद सर्टिफिकेशन देखना पड़ेगा। अगर ऑर्गेनाइजेशन ने सेस सेवेंटी का सर्टिफिकेशन लिया है या I S O सत्ताईस हज़ार एक का सर्टिफिकेशन लिया है, ये ऑब्जेक्टिव हो सकता है। ये, ये आपका पर्टिकुलर ऑब्जेक्टिव हो सकता है कि सेस सेवेंटी दिलाना या I S O सत्ताईस हज़ार एक के लिए आपको सर्टिफिकेट दिलाना। कई ऑर्गेनाइजेशन होते हैं उसमें क्या होता है कि जैसे फॉर एग्जांपल I B M है, आई बी एम ने बहुत से आउटसोर्स कर रखा है या विप्रो ने बहुत से काम आउटसोर्स कर रखे हैं। तो वो क्या करता है कि आ, आपको थर्ड पार्टी हो जाते हो आप, तो थर्ड पार्टी आपके वहाँ सिक्योरिटी पॉलिसीज़ का ऑडिट करने के लिए वो एक इंडिपेंडेंट ऑडिट ऑडिटर रखते हैं, थर्ड पार्टी ऑडिटर रखते हैं। तो थर्ड पार्टी जो है वो आपके वहाँ आके ऑडिट करती है। तो बेसिकली ये भी ऑब्जेक्टिव हो सकता है। मालूम पड़ा आपके वहाँ आपका आप किसी को रिलायंस को एक कोई सामान बेच रहे हो, वैसे रिलायंस ऐसा नहीं करती, लेकिन कोई अच्छी कंपनी है, अगर Reliance is a Indian company, लेकिन उतने स्टैंडर्ड्स एक रीजनेबल लेवल के उसके स्टैंडर्ड्स हैं। लेकिन सपोज एक बहुत बढ़िया कंपनी है, एम एन सीज़ हैं, बहुत सारी एम एन सीज़ बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती हैं इंडियन लॉज के लिए, जो लोकल कंपनीज होती हैं वो उतनी सेंसिटिव नहीं होती है। अब सपोज इंटेल है, आई बी एम है, ओरेकल है, उन्होंने आउटसोर्स कर रखा है, तो उन्हें ये डर होता है कि कहीं कल की डेट में कुछ गड़बड़ ना हो जाए, तो वो क्या करती हैं, थर्ड पार्टी जो वेंडर्स हैं उनके पास जाती हैं और उनका ऑडिट करवाती हैं। तो वहाँ पर ऑडिटर आता है और वो पूरी चीज़ें ऑडिट करता है। तो <clears throat> audit objective I T, उनके I T का ऑडिट इस तरीके का, उनके सिक्योरिटी I T security का ऑडिट हो रहा हो। मालूम पड़ा जैसे यू एस आउटसोर्सिंग कर रहा है, आउटसोर्सिंग में उसने यहाँ पर डेटा भेज रहा है, एक बैंक क्लाइंट का डेटा यहाँ पर भेज रहा है और बैंक एक कॉल सेंटर इंडिया में बना रहा है, तो क्लाइंट का डेटा यहाँ पर आ रहा है, तो उसका सिक्योर है कि नहीं है उसका ऑडिट। तो यानी कि कहने का मतलब ये ऑडिट ऑब्जेक्टिव क्या हो सकता है, ऑडिट ऑब्जेक्टिव कॉन्फिडेंशियलिटी, इंटेग्रिटी और अवेलेबिलिटी हो सकती है, या लॉज, पहले तो कॉन्फिडेंशियल इंटेग्रिटी और अवेलेबिलिटी ऑब्जेक्टिव का पार्ट हो सकता है और होगा, होना चाहिए। उसके बाद लॉज के कंप्लाइंस पार्ट हो सकता है या होना चाहिए। लॉज तो आप देखोगे ही देखोगे, रेगुलेशन देखो देखो, स्टैंडर्ड्स देखो ये देखोगे, फिर सिस्टम की एफिशिएंसी देखोगे, ये performance audit, stress audit, volume testing audit हो सकता है। फिर उसके अलावा हो सकता है, ये तीन चीज़ तो बहुत इंपॉर्टेंट है, लॉज देखना, रेगुलेशन देखना, ये तो होगा ही होगा। कॉन्फिडेंशियल इंटेग्रिटी और सिक्योरिटी का मतलब ही, I T audit का मतलब ही कॉन्फिडेंशियलिटी, इंटेग्रिटी और अवेलेबिलिटी है। और कहीं भी ऑडिट करने जाते हो एफिशिएंसी जरूर देखते हो आप, स्ट्रेस टेस्टिंग करोगे यहाँ पर, परफॉर्मेंस ऑडिट करोगे, वॉल्यूम टेस्टिंग करोगे। मतलब परफॉर्मेंस ऑडिट अगर इंटरनल कंट्रोल भी चेक कर रहे हो तो परफॉर्मेंस ऑडिट ऑटोमेटिकली करते हो कई बार आप, तो ये पार्ट एंड पार्सल हो जाते हैं। लेकिन कई जगह पर क्या होता है कि आप कहते हो जी मैं सर्टिफिकेशन दिला दूंगा, सैस सेवेंटी का सर्टिफिकेशन दिला दूंगा, I S O सत्ताईस हज़ार एक का सर्टिफिकेशन दिला दोगे। कई जगह पर आप जाते हो तो आउटसोर्स्ड पार्टी आ जाती है आपको, third technology service providers audit होता है, यानी कि आप टेक्नोलॉजी प्रोवाइड कर रहे हो या आउटसोर्सिंग कंपनी हो तो आपका ऑडिट होगा, आप आउटसोर्स आउट आपको पेरेंट कंपनी जो आपको काम दे रही है, जो आपका जिसके आप वेंडर हो या आप आप आपका कोई वेंडर है उसका आप ऑडिट करवा रहे हो, दोनों चीज़ें हो सकती हैं। तो ये भी ऑब्जेक्टिव का पार्ट हो सकते हैं। तो हमने ये इसको समराइज़ करें, हमने ये बोला कि तीन चीज़ें ऑब्जेक्टिव्स हो सकती हैं, होनी चाहिए, ऑब्जेक्टिव का पार्ट होंगी, हंड्रेड परसेंट होंगी, कॉन्फिडेंशियलिटी, इंटेग्रिटी, अवेलेबिलिटी, दूसरा स्टैंडर्ड, लॉ और रेगुलेशंस, तीसरा एफिशिएंसी। और जो चीज़ ऑब्जेक्टिव का पार्ट हो सकती है वो ये रिग्रेशन ऑडिट हो सकता है। रिग्रेशन ऑडिट का मतलब हमने ये बोला कि पहले अगर कोई पहले सिचुएशन को पहले कुछ चीज़ हो रही है और फिर इंफॉर्मेशन सिस्टम ने कोई चेंज लाया तो वो सिस्टम फ्लॉलेसली काम करना चाहिए, बेटर काम करना चाहिए। सर्टिफिकेशन जैसे हैं सैस सेवेंटी, I S O तो सत्ताईस हज़ार एक दिलाना है, और उसके बाद वेंडर्स जो इनकमिंग आउटगोइंग वेंडर्स का ऑडिट करना है। तो ये ऑडिट ऑब्जेक्टिव्स हैं। Audit Strategy इन फैक्टर्स से इन्फ्लुएंस होती है। सबसे पहले किससे होती है? ऑडिट ऑब्जेक्टिव से होती है। तो अगर कहीं पर आपको सर्टिफिकेशन दिलाना है तो फिर आपकी ऑडिट Strategy चेंज हो जाएगी। आप ये कहोगे जी मेरे को तो सर्टिफिकेशन दिलाना है, बेसिकली चीज़ों को चेक करना है, उनको ठीक कराना है, उस पर ओपिनियन देनी है ताकि जो I S O सत्ताईस हज़ार एक के जो पॉइंट्स हैं वो कवर करानी है, सैस सेवेंटी के पॉइंट्स के परस्पेक्टिव से हमें चीज़ें कवर करानी है, ऑडिट सक्सेसफुल हो, सर्टिफिकेशन मिल जाए। कई जगह पर आप रिग्रेशन टेस्टिंग करोगे, आप कहोगे कि रिग्रेशन पहले सिस्टम चेंजेस आए, मालूम पड़ा S D L C I, system development life cycle आई या कोई चेंज आ गया, तो आप देखोगे <clears throat> पहले के मुकाबले सिस्टम बेटर काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, रिग्रेशन ऑडिट करके देखोगे। और थर्ड पार्टी है तो कई बार थर्ड पार्टी के पास जाकर ऑडिट करोगे, ये है। इसके अलावा फिर है ऑडिट इन्वायरमेंट। अब ऑडिट इन्वायरमेंट आपकी स्ट्रेटेजी को इन्फ्लुएंस करता है। पहले आप बैंक में जाते थे, पूरे आपको पता था सारी की सारी ट्रांजेक्शन यहीं पर होते हैं, और धीरे धीरे क्या है बैंक में कंप्यूटर्स आने लग गए थे। तो आप ये देखोगे वहाँ पर आप लॉजिकल कंट्रोल्स देखना चालू करोगे। लेकिन अब क्या हो गया, सी बी एस ब्रांचेज होती है, सेंट्रलाइज बैंकिंग सिस्टम हो गया है, ब्रांचेस सी बी एस होती हैं। और क्या होता है कि सेंट्रलाइज बैंकिंग में क्या होता है कि आपका डेटा जो है हेड ऑफिस में पड़ा होता है या पर्टिकुलर एक डेटाबेस में पड़ा होता है, एक सेंट्रलाइज लोकेशन में बैठा होता है। तो एप्लीकेशन कंट्रोल्स वहाँ पर स्ट्रॉन्ग लगे होने चाहिए। तो आप जाओगे, अब आप जाओगे तो आप देखोगे बैंक के ब्रांच के ट्रांजैक्शन तो वहाँ उस उस जगह पर रखे जाते हैं। तो आप कहोगे कि यार ठीक है, आपका पर्सपेक्टिव चेंज हो जाएगा, ऑडिट एनवायरनमेंट चेंज हो जाएगा, मेथोडोलॉजी चेंज हो जाएगी, ऑडिट एनवायरनमेंट पर देखना पड़ेगा। तो आप ऑडिट एनवायरनमेंट में जाकर देखोगे नेचर क्या है बिजनेस का, कॉम्प्लेक्सिटी क्या है बिजनेस की, ऑटोमेशन क्या है। ऑटोमेशन नहीं हुआ है, I T audit करने जा रहे हो, एक आध दो कंप्यूटर्स लगे <clears throat> तो बात अलग है। अगर मैसिव ऑटोमेशन है बैंक का, जैसे आप ऑडिट करने जा रहे हो, रिस्क प्रोफाइल क्या है बिजनेस की, बैंक की रिस्क प्रोफाइल बहुत हाई होती है, पर्टिकुलरली जहां पर उनके सेंट्रलाइज डेटाबेस रखा हुआ है। तो रिस्क प्रोफाइल क्या है, वहाँ रिस्क मिटिगेशन कंट्रोल लगाते हो आप, रिस्क को मिटिगेट करने के लिए कंट्रोल लगाते हो, रिस्क बढ़ गया है और इसीलिए ऑडिट रिस्क भी बढ़ गया है। तो आप उनको कंट्रोल्स को चेक करते हो, रिस्क को मिटिगेट कर रहा है कि नहीं कर रहा है। टेक्नोलॉजी इन्वायरमेंट देखते हो, उसकी कॉम्प्लेक्सिटी देखते हो, क्या लैंग्वेज यूज़ हो रही है, क्या इन्वायरमेंट है। उसके बाद आप क्या देखते हो कि टॉप मैनेजमेंट और I T management, यानी I T management क्या ड्राइवर है, वो ड्राइव कर रहा है सारी चीज़ों को, टॉप मैनेजमेंट तो स्ट्रेटेजी बना रहा है। तो कई बार क्या होता है, I T management को नॉलेज होती है, I T वाले को नॉलेज होती है और टॉप मैनेजमेंट को नॉलेज नहीं होती है इन सब चीज़ों की। तो नॉलेज लेवल ऑफ कॉम्पिटेंस देखोगे, दोनों दोनों तरफ लेवल ऑफ कॉम्पिटेंस होनी चाहिए। मैनेजमेंट में कौन बंदा है, कौन कौन बंदा है जो इन सब चीज़ों के बारे में नॉलेज है। मैनेजमेंट में कई लोग होंगे, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होंगे या पर्टिकुलर कई लोग टॉप मैनेजमेंट का पार्ट होंगे, तो उसमें क्या कॉम्पिटेंस है कि नहीं है, उनका डिग्री ऑफ कंट्रोल क्या है, आप ये सारी चीज़ें देखोगे। ये ऑडिट एनवायरनमेंट के अनुसार ऑडिट स्ट्रेटेजी आपकी तैयार होगी। अब आप स्टॉक एक्सचेंज का ऑडिट करने जा रहे हो तो वहाँ पर मैसिव ऑटोमेशन हो गया आजकल। आज D S C B S E आप घर में बैठकर डायरेक्टली को कर सकते हो, पैसा भी आपको नहीं देना है, आपको क्या करना है, पैसा भी आपके बैंक अकाउंट है, ऑटोमेटिकली आपके डीमैट अकाउंट खोलो, अपने आप पैसा ट्रांसफ़र हो जाएगा। तो बेसिकली स्टॉक एक्सचेंज के मैं लॉजिकल हो गया है, सारी चीज़ मैनुअल इंटरवेंशन हट गया है, लॉजिकल मैसिव लॉजिकल चीज़ें हो गई। तो ये सारी मैसिव लॉजिकल चीज़ें हैं, वहाँ पर ऑडिट का पर्सपेक्टिव चेंज हो जाएगा, हाईली ऑटोमेटेड एनवायरनमेंट हो गया है। इसके बाद हमारी स्टडी ये बताती है कि फंडामेंटल्स क्या हैं I S audit functions को एस्टेब्लिश करने के लिए। तो कहने का मतलब ये है कि अगर आप I S audit functions को एस्टेब्लिश कर रहे हो तो कोई भी कुछ कहे, दो चीज़ें हैं, पहले सिक्योरिटी और दूसरा ये कॉस्ट इफेक्टिवनेस, दो चीज़ देखी जाती है। कई बार क्या होता है कि सेंट्रलाइज्ड डेटाबेस है, आप कॉस्ट इफेक्टिव भी है तो बाहर नहीं करोगे, क्योंकि वहाँ पर क्या होगा लॉन्ग टर्म में वहाँ कोई आपका डेटा चोरी कर सकता है। तो क्रिटिकली दो चीज़ें होती हैं, सिक्योरिटी और कॉस्ट इफेक्टिवनेस। कई बार क्या होता है कि आपके पास I S department जो होता है, इंफॉर्मेशन ऑडिट फंक्शंस आप एस्टेब्लिश कर रहे हो, तो ऑर्गेनाइजेशन के इंटरनल डिपार्टमेंट के रूप में होता है, मतलब इंटरनल डिपार्टमेंट ही क्रिएट कर दिया जाता है। अब स्टॉक एक्सचेंज है या बड़ा बैंक है तो वहाँ पर एक अंदर ही डिपार्टमेंट क्रिएट कर दो। कई बार आउटसोर्स्ड होता है, कई बार एक्सटर्नल पार्टी होती है, कोई भी चीज़ हो सकता है। लेकिन ये डिपेंड किस पर करता है, ये डिपेंड करता है आपके कुछ फंडामेंटल प्रिंसिपल्स पर। अब बेसिकली अगर इसे देसी भाषा में हम बोलें तो दो चीज़ें हैं, सिक्योरिटी और कॉस्ट इफेक्टिवनेस है। लेकिन हम फिर इसको बड़े अच्छे अच्छे वर्ड्स में डालते हैं। पहला वर्ड है ऑडिट मिशन। अब ऑडिट मिशन में हम सिक्योरिटी के बारे में बात करते हैं, बाकी चीज़ों के बारे में क्रिस्टलाइज करते हैं। अब हम कहेंगे जी सिक्योरिटी और कॉस्ट इफेक्टिवनेस है, तो वो कहीं तो जाकर क्रिस्टलाइज होनी चाहिए, कोई तो कॉन्सेप्ट बनना चाहिए कहीं पर, तो जिसकी वजह से हम ये कहें कि I S audit functions हमें क्रिएट करने हैं। अब वो हम आउटसोर्स क्रिएट करेंगे, डिपार्टमेंट क्रिएट करेंगे अंदर अपनी कंपनी के अंदर, पार्शली आउटसोर्स करेंगे या फुल्ली आउटसोर्स करेंगे, या एक एक्सटर्नल एजेंसी को I T देंगे, या अपने ही अंदर एक डिपार्टमेंट क्रिएट कर देंगे, सेपरेट डिपार्टमेंट क्रिएट कर देंगे, उसको एक अथॉरिटी देंगे। तो और आप क्या बनाओगे, सबसे पहले ऑडिट का मिशन बनाओगे।
तो मैं मिशन एक प्राइमरी पर्पस क्रिएट करेगा ऑडिट फंक्शंस का और एक ओवरव्यू प्रोवाइड करेगा। बेसिकली क्या देखता है, ऑर्गेनाइजेशन देखता है उसके अंदर कैपेबिलिटी है कि नहीं है, और दूसरी बात यह है कि एक सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव से देखता है, कॉस्ट इफेक्टिवनेस से देखता है। टॉप मैनेजमेंट कई बार देखता है यार मेरे पास कैपेबिलिटी नहीं है, तो आउटसोर्स कर देता है चुपचाप, मतलब वो वर्ड्स बना के या खूबसूरती के साथ उसे आउटसोर्स कर देता है। तो mission statement primary purpose define करेगा और फिर उसी प्राइमरी पर्पस में आप ये बताओगे कि भाई क्या है, फोकस क्या है, प्रायोरिटीज़ क्या है, वैल्यू क्या है, प्रिंसिपल्स क्या है। तो उसके बाद देखोगे वैल्यू एडिशन क्या हो रहा है, भाई वैल्यू क्या फ़ायदा हो रहा है ऑर्गेनाइजेशन को। तो I S audit functions जो है वो दे वो उसको क्या करना है, ऑडिट फंक्शंस को बेसिकली क्या करना है, देखना है। हमने I S audit के बारे में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। एसेट को सेफगार्ड करना, कौन से एसेट, डेटा एसेट को, उसकी इंटेग्रिटी मेंटेन करना, और दूसरे एसेट को जिसको कंट्रोल कर कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है। तीसरी बात, I T का यूज़ करके ऑर्गेनाइजेशन के मिशन और ऑब्जेक्टिव को मीट आउट कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें देखना है। और फिर अब आगे हम पढ़ेंगे रिस्क मैनेजमेंट के बारे में। स्ट्रेटेजिक रिस्क मैनेजमेंट होता है, और रिस्क मैनेजमेंट हमेशा स्ट्रेटेजिक होता है, टॉप मैनेजमेंट करता है, वही करेगा, लेकिन कई बार उसके पास उतनी कैपेबिलिटीज़ नहीं होती हैं, तो वो क्या करता है, चीज़ों को आउटसोर्स करना चालू कर देता है। तो ऑडिट मिशन बताएगा, ऑडिट मिशन कहेगा कि क्या करना है, प्राइमरी पर्पस बताएगा ऑडिट का, और फिर उसके बाद चीज़ें बताना स्टार्ट करेगा। ऑडिट मिशन आपने एक बार बना दिया, मिशन बना दिया। अब आर्मी का मिशन है देश की सेवा करना और देश की बाउंड्री की सुरक्षा करना, मतलब देश की सीमाओं को सुरक्षित करना मिशन हो गया उसका। इसके बाद आप एक चार्टर बनाओगे, ऑडिट चार्टर। चार्टर बहुत बड़ा वर्ड होता है, जैसे कॉन्स्टिट्यूशन, लॉज छोटे वर्ड होते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन बहुत बड़ा वर्ड होता है, उसी तरह चार्टर बहुत बड़ा वर्ड होता है। जैसे यू एन ओ का चार्टर है, यूनाइटेड नेशंस का चार्टर है, तो चार्टर टॉप लेवल डॉक्यूमेंट होता है जो किसी चीज़ का पर्पस डिफाइन करता है। तो आप अगर ऑडिट चार्टर बनाओगे ऑर्गेनाइजेशन में, आप ऑडिट चार्टर बना सकते हो। I S की I S audit बढ़ता जा रहा है तो आप ऑडिट चार्टर भी क्रिएट कर सकते हो। अब मैंने कहा चार्टर बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड होता है। जिस तरीके से देश का कॉन्स्टिट्यूशन होता है, कॉन्स्टिट्यूशन के नीचे लॉज बनती हैं और लॉज कॉन्स्टिट्यूशन के विरोध में नहीं हो सकती। कॉन्स्टिट्यूशन जो है सर्वोपरि है, प्रेसिडेंट भी सर्वोपरि नहीं है इंडिया में। प्रेसिडेंट का ऑफिस भी एक पन्ना है कॉन्स्टिट्यूशन का, वहाँ पर लिखा है कॉन्स्टिट्यूशन में there shall be a office of president. अगर उस पन्ने को फाड़ के फेंक दिया जाए तो प्रेसिडेंट का ऑफिस गायब हो जाएगा। कॉन्स्टिट्यूशन सुप्रीम है।
देश का संविधान सुप्रीम है। तो बेसिकली ऑडिट चार्टर जो है, ऑडिट चार्टर में क्या होगा? ऑडिट चार्टर में एक तो मिशन बना दिया, आर्मी का मिशन हो गया देश की सेवा करना, देश की सुरक्षा, सीमाओं की सुरक्षा करना, उसका मिशन हो गया आर्मी का, इंडियन आर्मी का मोटो मिशन हो गया। थोड़ा बहुत उसमें हमने चीज़ें डाल दी मिशन में। अब चार्टर बना, चार्टर टॉप लेवल डॉक्यूमेंट होगा, स्ट्रेटेजिक लेवल डॉक्यूमेंट होगा, वो पर्पस बताएगा ऑडिट फंक्शन का पर्पस क्या है, responsibility, authority, reporting, audit functions. अब अच्छा, तीन चीज़ें होती हैं, एक होती है रिस्पॉन्सिबिलिटी, अथॉरिटी और अकाउंटेबिलिटी, तीन चीज़ें होती हैं। अब ये तीन चीज़ें कैसे उभर कर आई ये हमें देख लेना चाहिए। सबसे पहले क्या था, अकाउंटेबिलिटी। अकाउंटेबिलिटी थी। पहले क्या होता था कि मजदूर होते थे, मिल होते थे। आप पुराना जो इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन आया तो एक मिल में बहुत सारे मजदूर होते थे और वो काम करते थे, उन्हें बाईस बाईस घंटे काम कराया जाता था। उसके बाद फिर मज़दूरों ने क्रांति करनी शुरू की। आप पुरानी इंडियन फिल्म देखोगे तो वो बोलते हैं कि मज़दूर अपना हक लेकर रहेगा और सो एंड सो फोर्थ, क्योंकि उस समय क्या था, मज़दूर एकजुट हुए थे, उन पर एक्सप्लॉयटेशन बहुत ज़्यादा होता था। तो जो तभी वो कहते थे मज़दूर हक लेकर रहेगा and so on and so forth. तो सबसे पहले क्या होता था, मज़दूर को को अकाउंटेबल ही बनाया गया। उनसे कहा जी तुम्हारी अकाउंटेबिलिटी और कुछ नहीं है, तुम काम कर रहे हो तो अकाउंटेबिलिटी ही इंपॉर्टेंट है। बाद में क्या हुआ कि ऑर्गेनाइजेशन ने देखा, धीरे धीरे सर्विस सेक्टर आने लगा और बहुत सा इकोनॉमी एक्सपेंड होने लगी, तो उन्होंने देखा ह्यूमन साइकोलॉजी को देखा। ह्यूमन साइकोलॉजी के लिए अकाउंटेबिलिटी तो इंपॉर्टेंट होती है, लेकिन और भी चीज़ इंपॉर्टेंट होती हैं, जैसे उसको sense of responsibility, sense of authority आना बहुत ज़रूरी है। तो उन्होंने क्या किया, मजदूरों में एक हायरार्की सी क्रिएट करनी स्टार्ट कर दी कि एक सबसे पहले तो हायरार्की क्रिएट की, उन्होंने कहा मजदूर को मजदूर कंट्रोल करेगा। तो अकाउंटेबल, नीचे वाला मजदूर अकाउंटेबल था, ऊपर वाले को अथॉरिटी दे दी। लेकिन कुछ समय बाद वहां भी विद्रोह हो गया, लोगों ने और डिमांड करने की कोशिश की, तो उन्होंने फाइनली रिस्पॉन्सिबिलिटी नाम की चीज़ लेकर आए। रिस्पॉन्सिबिलिटी एक सेंस ऑफ फ्रीडम देती है आपको, कहती है आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, एक अच्छा सा वर्ड है। बेसिकली ये तीनों चीज़ें आप अगर इसे देख देखो तो आपको काम, आपको ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव की तरह तरह ले जाने के लिए चार कोने क्रिएट करती है, एक कोने क्रिएट करती है। एक तरफ आपको अकाउंटेबल बना दिया, एक तरफ आपको रिस्पॉन्सिबल बना दिया, एक तरफ आपको अथॉरिटी दे दी और एक तरफ आपको जॉब प्रोफाइल दे दिया। आज की डेट में आप कंपनी में जाते हो, आप कहते हो जॉब प्रोफाइल या रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, आप ये नहीं कहते हो अकाउंटेबिलिटी क्या है, गलत वर्ड है। आप कहीं पर इंटरव्यू जाते हो, आप आप ये नहीं कहते I was accountable for this, I was accountable for that, आप कहते हो I was responsible for that, this was my job profile. जब भी इंटरव्यू का फ़ोन आता है आप कहते हो what is my job profile. तो इसके पीछे गहरी साइकोलॉजी है। साइकोलॉजी ये है कि जब भी कोई ऑडिट चार्टर या इस टाइप की चीज़ें बनाई जाती हैं उसको स्प्लिट आउट कर दिया जाता है। अगर मैनेजमेंट चालाक है तो मैनेजमेंट साइकोलॉजी समझता है, और आज की डेट में बिहेवियरल साइंस में ये करा ही जाता है। आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी, अथॉरिटी और अकाउंटेबिलिटी दी दी जाती है। रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाती, काम दिया जाता है। आपसे कहा जाता है ये आपका ऑफिस है, ये आपका कमरा है, ये आपका मिशन है, ये आपके एम है, ये आपका स्कोप है, ये आपका ऑब्जेक्टिव है, ये आपकी इंडिपेंडेंस है, ये आपके क्रिटिकल सक्सेस फैक्टर्स होंगे, ये की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स होंगे आपके। आपको इन की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स तक पहुंचना है। हम फ्रीडम में बिलीव करते हैं, वो बोलता है। स्पिरिचुअल डाल दिया गया है, सेंस ऑफ फ्रीडम दे दी गई। आपको भी लगता है रिस्पॉन्सिबिलिटी आ गई है, मैं रिस्पॉन्सिबल हूँ, ये मेरा बच्चा है, इसके प्रति मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। एक बच्चा होता है, उस फादर रिस्पॉन्सिबल होता है उसके प्रति, this is my baby. कई बार आप टॉप मैनेजमेंट में लोग बोलते हैं this is my baby, मेरा बच्चा है। एक सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी डाल दी गई। बेसिकली उससे काम करवा रहे हैं, लेकिन उससे कहा तेरी अच्छा तुम ये काम करना चाहते हो, इस तरह से ऑर्गेनाइजेशन को आज बढ़ाना चाहते हो। जैसे गूगल है, वहाँ पर फ्रीडम बहुत ज़्यादा है, वहाँ रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत ज़्यादा है, वहाँ पर सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी से ज़्यादा काम कराया जाता है। वो कहते हैं कि अच्छा सॉफ्टवेयर में तुम ये डेवलप करना चाहते हो, ओके ये पैरामीटर्स हैं, इसके अंदर कोई भी डेवलप करना चाहता है करे, क्योंकि उन्हें बिजनेस करना है, उन्हें अपना धंधा बढ़ाना है, उन्हें सॉफ्टवेयर बनाना है, अगर वहाँ से क्रिएटिविटी निकालनी है तो सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ा दी जाती है। तो रिस्पॉन्सिबिलिटी, तो ऑडिट चार्टर को तीन भागों में डिवाइड किया जाएगा, रिस्पॉन्सिबिलिटी, अथॉरिटी और अकाउंटेबिलिटी। और रिस्पॉन्सिबिलिटी में आपको बोला जाएगा सेंस ऑफ फ्रीडम दी जाएगी, आपका आपको एक बच्चा दे दिया जाएगा, this is your baby, इसे पालो। अब बेसिकली बेसिकली आपसे काम कराया जा रहा है, आपको एक मिशन स्टेटमेंट दे दिया जाएगा। इंडियन आर्मी है, देश सेवा करती है, लोगों को मरना पड़ता है। अब आपसे कहो मरने के लिए तो आपको भेज रहे हैं, प्रॉब्लम हो जाएगी। अगर कोई प्रधानमंत्री ये बोलेगा कल की डेट में आप मरने के लिए आपको भेजेंगे, लोग मारने दौड़ेंगे। उनको ये बोला जाता है आप देश सेवा करने जा रहे हो, देश की सीमा की सुरक्षा करने जा रहे हो, लोगों को बचाने जा रहे हो। एक सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाती है, एक हायर पर्पस दिखाया जाता है। किसी भी काम में कई चीज़ें।